अरे अमित शाह को तो एक जो है मणिपुर जैसा एक लोकसभा है, दिल्ली का लोकसभा बराबर का स्टेट का संभाल नहीं पा रहे, तो कौन सा लौह पुरुष है भाई साहब? अपना को बोलता है ना कि हम स्ट्रांग मैन, मैं लौह पुरुष हूँ। आप बताओ, मणिपुर ही नहीं संभाल रहा है साहब से तो। मणिपुर नौ व्यक्ति की हत्या हुई परसों, कोई डिबेट नहीं, कोई चर्चा नहीं। विश्व गुरु MODI ने ऐसे संभाला महातूफान, वाह बॉस, ये जो है भक्ति का भी जो है ना बॉस है, सीरियसली आई मीन मैं तो यार सचमुच में फैन हो गया हूँ इस तरह का देशभक्ति, MODI भक्ति तो भाजपा भक्ति। Uttarakhand town on the edge on love जिहाद। मणिपुर जल रहा था, लेकिन मुस्लिम मुक्त उत्तराखंड जान बचाकर भाग गए मुसलमान। एक चैनल 24 में सिर्फ एक बंदा काफी, कसम संविधान की, वाह। ये कल के डिबेट का जो है, कल के मैं इसलिए मैं दिखाना चाहता हूँ क्योंकि देश में किस तरह से हम लोग ध्यान भटकाने का जो काम कर रहे हैं। हिंदुओं के एक चैलेंज का असर क्या, एक चैनल। मेरा देश जल रहा है और कोई नहीं बुझाने वाला। ये वर्तमान में देश की जो असली स्थिति है। कल परसों जिस तरह से लगातार पिछले 45-50 दिन से जो घटनाएँ चल रही है, भारत जलाओ पार्टी या बेचो जलाओ और पॉकेट मारी करने वाली पार्टी बीजेपी, एक नया देशद्रोही वाला जो है डेफिनेशन हो गया है। पहले वाले देशद्रोही समझ में आते थे, आतंकवादी थे, चेहरा जो है ढक करके जो है गोली चलाते थे। ये कूल देशद्रोही है बीजेपी वाले, कूल स्टाइल, गगनम स्टाइल वाला जैसे उसी स्टाइल का देशद्रोही है। हाँ, चश्मा पहनते हैं, आपको लगेगा नहीं कि एकदम एंटी नेशनल है। अच्छे अच्छे शब्द के इस्तेमाल करेंगे, अखंडता, संप्रदायता, देश का विकास, इस तरह के शब्द इस्तेमाल करेंगे ये देशद्रोही लोग, और करेंगे वही काम। और उनके साथ कुछ जुगलबंदी की आवश्यकता है। तो मैं कल का जो टीवी का जो मेन डिबेट के जो है कुछ चैनल का नाम तो मैं ढक लेता हूँ, लेकिन मैं दिखा दूँगा कि हेडलाइंस क्या था। मणिपुर जल रहा था, लेकिन मुस्लिम मुक्त उत्तराखंड जान बचाकर भाग गए मुसलमान, एक चैनल।
24 में सिर्फ एक बंदा काफी, कसम संविधान की। वाह, ये कल के डिबेट के जो है, कल के मैं इसलिए मैं दिखाना चाहता हूं क्योंकि देश में किस तरह से हम लोग ध्यान भटकाने का जो काम कर रहे हैं। हिंदुओं के एक चैलेंज का असर क्या, एक चैनल, ये कल शाम की डिबेट है भाई साहब, और कोई नहीं, दो तीन दिन की नहीं है। तो इसलिए हो रहा है मुसलमान पलायन, जैक डोरसी वोरसी सब पीछे, रेसलर पीछे, मणिपुर पीछे। भाई साहब, साहब का जो एजेंडा है तो इसको पूरा करना है आप लोग को। उत्तरकाशी में हिंदुओं का बड़ा ऐलान, एक और डिबेट। विश्व गुरु MODI ने ऐसे संभाला महातूफान, वाह बॉस, ये जो है भक्ति का भी जो है ना बॉस है, सीरियसली आई मीन मैं तो यार सचमुच में फैन हो गया हूं इस तरह का देशभक्त, MODI भक्ति तो भाजपा भक्ति। Uttarakhand town on the edge on love जिहाद, ये नहीं कि वो लड़का और लड़की दोनों हिंदू थे, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि कोई भी अच्छे कहानी के सामने सच की जरूरत ही क्या है। There is no need, truth is a irritating inconvenience for a good story, हमेशा वेरी इरिटेटिंग। सैनी जी एक लड़की को लेके जा रहे थे, लेकिन लव जिहाद है भाई साहब, और आप लोग I mean, हमारे कुछ मित्रगण हैं। तो ये है वर्तमान में देश की स्थिति। देशद्रोही हम क्यों बोल रहे हैं ये भाजपा को? तीन साल पहले, आज खड़गे साहब के ट्वीट आपने भी देखा होगा, तीन साल पहले 2015 जून 2020 में गलवान घाटी में हमारे 20 बहादुर जवान शहीद हुए। उनको श्रद्धा, श्रद्धांजलि देते हुए मैं आपको अवगत कराना चाहता हूं कि MODI जी क्या कर रहे थे। तो हमने कोशिश किया कि 15 जून 2020 में MODI जी कहां थे, कहीं नहीं, दूर दूर तक पता नहीं है। पहुंचे ले उन 18 दिन बाद। और तो और मजेदार बात क्या है साहब कि 19 जून को हमारे 56 इंच के प्रधानमंत्री जी ने 5000 करोड़ का कर्ज ले लिया चीन से। देखिए मजा आया ना बात, मजा आ गया। 5000 करोड़ का ऋण ले लिए CHINA से, लेकिन हेडलाइंस तो कुछ और होगा भाई साहब। उसके बाद 4000 करोड़ और चीन से, गलवान के बाद 5000 करोड़, फिर 4000 करोड़, 9000 करोड़ का जो है ऋण ले लिया था चीन से भारत सरकार और MODI जी ने। लेकिन डिबेट्स नहीं होंगे। और कोई सरकार अगर इस तरह के हरकत करते तो चिल्ला चिल्ला के टेबल पे ही चढ़ जाता लोग, एंकर तो टेबल पर ही चढ़ जाता है कि नहीं भाई साहब, चढ़ जाता है ना भाई। लेकिन क्योंकि ये ढोंगी राष्ट्रवाद लोग हैं तो कोई प्रश्न ही नहीं कर रहे हैं।
हम तो इसी उम्मीद में कि कहीं ना कहीं जो है इतना बहादुरी दिखाने के लिए कोई पत्रकार मुझे नहीं लगता कि किसी को दिखा भी सकता है, क्योंकि आजकल परिस्थिति अलग है, तो आप लोग से कोई शिकायत नहीं है। लेकिन एंकर और क्या बोलते हैं चैनल के मालिक से तो जरूर शिकायत है। और तो और ये देश विरोधी सरकार ने क्लीन चिट दे दिया चीन को। क्लीन चिट के देने के चलते पैंसठ पेट्रोलिंग पॉइंट जहाँ पर भारत के सेना जो है टच करके आते थे पेट्रोलिंग में, वो जो है घट करके 26 हो गई है। कोई नहीं पूछ रहा है, कोई नहीं सवाल कर रहा है, कोई डिबेट नहीं हो रहा है। Bharat 65 check points India use to patrol Modi ji के समय में, क्योंकि MODI जी ने क्लीन चिट दे दिया चीन को। यह हुई ना देशद्रोही वाला काम, बिग देशद्रोही वाला काम, छोटा मोटा नहीं, बिग। अब मणिपुर में जिस, अब हम शिफ्ट करते हैं क्योंकि गलवान की जो चर्चा आज जरूरी थी, क्योंकि गलवान आज 15 जून है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं आपको स्पष्ट रूप से साबित करने का कोशिश करूँगा कि किस तरह से देश को जो है ना पूरी तरह से बर्बाद करने के लिए बीजेपी ने ठान लिया है। अभी कल की बात है कि नेमचा किपजेन भारतीय जनता पार्टी के एक ही महिला मंत्री हैं मणिपुर में, उन्हीं का घर जला दिया इंफाल में। राजधानी में मंत्री का घर जला दिया, वो भी भाजपा का। तो देखिए क्या लॉ एंड ऑर्डर है। अरे अमित शाह को तो एक जो है मणिपुर जैसा एक लोकसभा है, दिल्ली का लोकसभा बराबर का स्टेट का संभाल नहीं पा रहे, तो कौन सा लौह पुरुष है भाई साहब? अपना को बोलता है ना कि हम स्ट्रांग मैन, मैं लौह पुरुष हूँ। आप बताओ मणिपुर ही नहीं संभाल रहे साहब से तो। मणिपुर नौ व्यक्ति की हत्या हुई परसों, कोई डिबेट नहीं, कोई चर्चा नहीं। पुरोला है ना भाई साहब बचाने के लिए भाजपा को, उत्तराखंड पुरोला भाजपा को बचाने के लिए हम लोग कितने जो है मेहनत कर, कितने मेहनत कर रहे हैं, और बीच बीच में मिल ही जाता है। कोई नहीं सवाल कर रहा है कि अमित शाह जी जो है 45 दिन बाद वहाँ क्यों पहुँचे, कोई नहीं पूछ रहा है कि MODI जी अभी तक क्यों नहीं गए। और MODI जी क्या कर रहे थे, तो मैं थोड़ा सा चिंता में था कि MODI जी क्या कर रहे थे जब मणिपुर जल रहा था, तो MODI जी मीटिंग कर रहे थे भाई साहब, गुजरात साइक्लोन। और एक दिन पहले जिस दिन नौ लोग मरे थे, MODI जी क्या करते, रोजगार मेला। देखिए साहब कितने बड़े दिल के व्यक्ति हैं, रोजगार मेला, नौ लोग मरते हैं, कोई चर्चा नहीं। और आप बोलते हो कि ये देश के जो है, देश का जो अखंडता और संप्रभुता को बचाएँगे, कोई डिबेट नहीं कि MODI क्या कर रहा है, एम्प्लॉयमेंट कागज जो बांट रहे हैं, मणिपुर जल रहा है, लेकिन कोई चर्चा नहीं। देखिए फोटो देखिए किस तरह से सब लोग बैठे हुए हैं।
अमित शाह जी क्या कर रहे थे? देखिए, अमित शाह जी को मानना पड़ेगा, कभी नहीं छोड़ते हैं प्रचार करना। विशाखापट्टनम पहुँच गए। देखिए, बुलंद व्यक्ति हैं, स्ट्रांग पीपल, कोई फर्क नहीं पड़ता, मणिपुर जलने दो, हम तो प्रचार ही करेंगे। देश जल जाए लेकिन हम तो जो है चुनाव प्रचार ही करेंगे। देश जल रहा है भाई साहब, लेकिन हम विशाखापट्टनम पहुँच करके विपक्ष को गाली देंगे। ऐसे व्यक्ति जो है इस देश, जिस कुर्सी में सरदार पटेल जैसे महान व्यक्ति बैठते थे, उस कुर्सी पर एक बोना साइज के लोग बैठने लगे, पिग्मीज। एंड भाषण पर भाषण। अब आपने वो वीडियो में देखा होगा कि एस एस हकोपी साहब हैं। दो व्यक्ति के बारे में बात करूँगा, एक मिस्टर प्रमोद सिंह और हको, हकोकिप, एस एस हकोकिप। हकोकिप साहब यूनाइटेड कुकी लिबरेशन फ्रंट के सदस्य हैं, मेन आदमी है। वो अपने वीडियो जारी करते कि मैंने तो यार राम माधव और हेमंत बिस्वा शर्मा और अमित शाह को तो मदद किया था चुनाव में, हम तो मिलिटेंट हैं, 2022 के चुनाव में हमने मदद किया, कोई सवाल नहीं कर रहा है। A militant group who has worked against the interest of India, no TV anchor is doing a show. Nobody is doing a show. Because Uttarakhand है ना भाई साहब. None of you will ask this question. Kuki, United Kuki Liberation Front, और, और मजे की बात क्या है, ये देख लीजिए, ये इनका एफिडेविट है, sign by him, address to mister Amit Shah, कि हमने आपको मदद किया साहब, I help you in election, आप हमको क्यों नोटिस दे रहे हो एनआईए के द्वारा, आपको तो ऐसी बात करनी नहीं चाहिए। लेकिन आप लोग कुछ नहीं पूछेंगे, आप मतलब मालिक। No, it is, it has to be, this is the letter. Dear Mister Amit Shah, NIA has given me notice, मैं आ नहीं सकता हूँ क्योंकि मैंने तो आपको मदद किया चुनाव में, इतने जो है आपने हमसे मदद मांगा तो हमने मदद दिया। और इंटरेस्टिंग क्या है, एग्रीमेंट क्या थी मैं उसके बारे में बताता हूँ। चुनाव हुआ जनवरी में 2022 में, फरवरी 2022 में Amit Shah releases 15 crore of your money, आपका टैक्स पेयर का पैसा, and 98 lakhs to the Kuki militant organisations. वाह बॉस, स्टाइल देखिए देशद्रोही वालों का स्टाइल, ये छोटा मोटा नहीं, ये तो डंके के चोट पर पैसे देते हैं, बोले कि बेटा जलाओ देश को। 15 crore was given to the militant organization plus 97 lakhs.
स्टाइल है कि नहीं? बीजेपी स्टाइल, देशद्रोही वाला स्टाइल कमाल का है, है कि नहीं? अब ये लेटर है, ऑफिशियल लेटर, हमने नहीं लिखा। हाकिम साहब बोल रहे कि भाई साहब भाजपा आपने मदद किया देश को तोड़ने के लिए, अब चुनाव जीत गए हो, अब तो मत बुलाओ। Official, but no TV debate, no anchor, no questions.